इनका गंजापन था कुछ इस प्रकार से, इस प्रकार का गंजापन लेके ये क्लिनिक पर आये थे और इसे के लिए वर्क करके, after hair transplant, क्योंकि इसके लिए इनका किया गया था hair transplant, और जब hair transplant हो गया, और result आपने जैसा कि thumbnail में देखा था वीडियो के सुरुआत में, कितना ज़्यादा सांदार रेजल्ट मिला इनको अपने हेर ट्रांस्परांट का और वो गवालनेस जो टोटली पूरी तरह से खतम करके एक सांदार रेजल्ट सांदार हेर इनके बाद में इनको मिले तो आज हम इनकी जरनी देखेंगे शुरू से आगरी तक जैसा कि विफोर की कंडिसन तो हमने देखी लिए इस वीडियो में आप ही वीडियो देख रहे हैं अगर आपका भी बादनेस जो है कुछ इसी प्रकार का है या पिर इससे मिलता जूलता है या किसी और प्रकार का बादनेस है तो आप इस वीडियो से relate कर पाएंगे क्योंकि बालनेस हमको चाहे जैसा हो अगर हम अपने head transplant कराते हैं जैसा कि इनका head transplant किया गया आप देखेंगे कि head transplant किस तरह से किया गया तो कुछ इस प्रकार से होता head transplant जब हमारा head transplant होता है आप भी अपना head transplant करा सकते हैं बालने इनके जैसा हो या इनसे मिलता जूलता हो या किसी और प्रकार का हो हमको भी hair transplant के बाद में बहुत ही ज़्यादा result मिल सकते हैं अपने hair transplant के बाद में hair transplant के बाद में result आने में कुछ महिने लगते हैं कुछ समय लगता हमें लगबग 6-8 महिने का समय जब हमको एक अच्छा head transplant का result देखने को मिलता है head transplant का result almost 4 months से start हो जाता है जो photos में आपके साथ share कर रहा हूँ या पर तो आप देखेंगे कि किस प्रकार से इनका head transplant का result आगे बढ़ रहा था तो जो कि 6-8 महिने में हमारा result एक growing face में होता है 4 महिने में लगबग start होता है किसी को head transplant का result 3 महिने में ही बहुत जाद अच्छा मिल जाता है पर 4-6 महिने में कुछ इस प्रकार से head transplant के बाद में result आते है और complete head transplant का result भी मैं आपके साथ share करता हूँ जो कि कुछ इस प्रकार से था देखो किता सांदा result इनको अपने head transplant का complete मिला था और कुछ इस प्रकार से इनकी total condition change हो चुकी थी head transplant के बाद में वो baldness जो आपने शुरुआत में देखा था हमने देखा था कि किस प्रकार का इनको जो है गंजा पना गया था काफी बड़े level का कहेंगे कि कॉर्णर भी जाते हैं तो जो की पीछे तक चले जाते हैं या फिर हेरलाइन भी डिश्टाब होती तो वो सामने से है जो है बाड़ने देखने पर बहुत ही बड़ा दिखता है और उसके बाद में कुछ इस प्रकार से जब अपना ट्रांस्मर्ण करा ले दे हैं मैं जितना उम्मीद किया हूँ 45 जाधा अच्छे तिरीके से मेरा रर दाया है तो शूक्रिया जितने भी तो आपको दिल से ठाइक्स करना चाहता हूं और जो प्रक्राइब प्रक्राइब और जो फॉली वोस्ट है मैं ले रहा हूं वह लास्ट है वह उसके बाद में खतम हो जागा तो बहुत ज्यादा सस्ते के चक्कन में ना पड़े क्योंकि मैंने अभी इंस्टाग्राम पे जब ज्यादा अट्रेक्ट ना हो क्योंकि कहीं न कहीं फिर आप अपने साथ में खिलवार करेंगे है ना और नहीं चाहते हुए आप एक प्रॉब्लम क्रियेट कर लेंगे तो जब भी आप एक प्लानिंग करें तो अच्छे क्लिनिक का सिलेक्शन जरूर करें और इसी तरह के सा करेंगे वह जो है ट्रास्पर सर्जन ही रहेंगे एक क्वालिफाई सर्जन रहेंगे एक अधेंटिक क्लिनिक रहेंगा जहां पर इन फीचर आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और जब भी आप अपना है ट्रास्पर कराएंगे तो सुरू से लगा के आपके लिए डिटेल इन्फोर्मेशन इनके है ट्रास्पर से लेक्टेट मिलता आप से एक और नवी वीडियों सब्सक्राइब जय ही जय भारत